Hello everyone, मैं हूँ राजेश और स्वागत करता हूँ आप सब का आपके अपने चैनल Civil Jobs में दोस्तो आज कल आपने देखा होगा हमारे देश में infrastructure का जो काम है बहुत ही तेजी से हो रहा है मतलब जो infrastructure जो है बहुत ही तेजी से ग्रो कर रहा है इसका development काम ज्यादा हो रहा है तो क्या होता है जब development हो रहा है तो इसमें construction में क्या होगा कि engineer की जौरत पढ़ती है दोस्तों भी ने लिए engineer का तो कोई भी काम नहीं होता ठीक है तो engineer चाहिए लेकिन तो engineer का demand जो है बहुत से तेजी से बढ़ गए है suddenly और इसमें क्या होता है कि company को even fresher candidate नहीं मिल रहा है मतलब fresher candidate in the sense जो कि infrastructure में interested हो साथ में उसके पास एक basic knowledge हो, basic skills जो होता है जो उसके बाज उनको जो है training देने में जो भी है, देने में थोड़ा easy हो company को, तो वो candidate उनको नहीं मिल पा रहा है, बहुत सारे HR जो है, वो मुझे contact किये साथ में आप लोगों में से भी बहुत लोगों ने मुझे contact किया कि वो कैसे HR, जो infrastructure में अपना career बना सकते है, तो उसी के related जो आज का वीडियो है, इसको पूरा देखिएगा आप लोग तो चलिए शुरू करते हैं, तो दोस्तो यह है वो company, जो यह company है, इसका नाम है pro training यह corporate training देती है दोस्तो, बहुत बड़े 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 जो company होते है MNC होते है, उसमें जो freshers को hire करते है तो hire करने वाल उनको जो training दिया जाता है तो यह company उनको training देती है इनका यही काम है, ठीक है तो इनका काम है मतलब professionals को training देना तो बहुत यह अची company है certified company है government द्वारा इसमें इस तरह से तो आप इसका मैं जो है link description box में डाल दिया हूँ website का आप इसको देख लीजिएगा तो मैं आपको दिखाता हूँ आज के वीडियो में और detail में तो दोस्तो यह है देखिए इनोंने ने रिकोर्स लेकर आये है यहाँ पर company के नाम में pro training यह live session होने वाला है दोस्तो पूरे 30 days का ठीक है और यह bridge design plus bridge design का course है, साथ में क्या है manual plus shape 2000 shape 2000 दोस्तो यह infrastructure जो है यह design का software है plus manual concept भी वो बताने वाला है ठीक है इसमें देखिए live class होने वाला है daily recorded session आपको दिया जाएगा जो recorded video है वो भी दिया जाएगा इसका अगा है professional trainer है, सब लोग क्योंकि बड़ी बड़ी company में यह लोग training देते है, verified certificate दिया जाएगा और career guidance भी दिया जाएगा दोस्तों आपको कैसी इसमें career बना है दोस्तों, अगर आपके पर skills है तो आपको पता है मैं इसके बारे में बहुत सारे job ले के आता हूँ definitely अगर आपको skills होगा आपको job मिलेगा, कितने लोगों को job मिल चुका है हमारे channel के थूरू दोस्तों देखिए इसका जो गती सकती योजना है गती सकती योजना है इसके थूरू जो बहुत सारे infrastructure के development हो रहा है ठीक है उसको देखिए यह देखिए quality commitment मतलब इनका जो पराने का तरीका है जो सिखाने का तरीका बहुत ही अच्छा है सभी government द्वारा certified है ठीक है अब देखिए इस certificate दिया जएगा उसका आपको sample है आपको इस तरह का sample होगा certificate का sample अब देखिए course में आपको क्या सिखाने मतलब है जब भी आपको कोर्स ले रहे है तो आप उसको क्या है सब कोर्स अच्छा है नहीं है वो कैसे आपको पता चलेगा तो वो है उसके content को देखना मतलब उसका जो slavers है ठीक है तो यह देखिए history यह तो देखिए history यह सब बताने वाद बेसिक पे ले ब्रिज लोडिंग के बारे में RC ब्रिज लोडिंग इस्टेंडर उसके बारे में बताएंगे इंडियन रेल्वे में क्या फॉलो किया जाता है इस्टेंडर क्या है उसके बारे में बताएंगे ठीक है तो देखिए reinforce concrete slab bridge deck यह सब के बारे में बनाएंगे general features design coefficient for the flexure member analysis of slab deck minimum reinforcement in slab design example यह सभी पूरा बताए जाएगा इसमें पूरा दिया हुआ है आप देख लीजेएगा मैं इसका लिंक है इसका भी यह slavers का लिंक भी आपको detail में डाल दूँगा नीचे description box में तो वहां से आप देख सकते हैं box culvert design moment shear thrust यह सभी के बारे में बता जाएगा जो कि एक मतलब design इंजिनर के लिए बहुत ही important होता है अब प्रिएस्टेस concrete bridge advantage ठीक है pretension post tension ठीक है यह सभी के बारे में बताए जाएगा यहां में बिज बेरिंग bearing bearing के बारे में बहुत क्योंकि इंटर्व्य में bearing related question पूछा जाते दोस्तों जब यहां पे bridge यहां पे infrastructure project में जाएगे इसके question आएगा याएगा types of bearing क्या होता है principle क्या है design principle यह सब expansion joint क्या है यह सब पे question पूछा जाता है तो अगर आप यह course करते हैं आप slayvers को अच्छे से देखिए मैं तो वीडियो में detail में नहीं बता हुआँगा यह सब पूरा आप है देखिए पूरा slayvers में सब कुछ include है मेरे ख्याल से तो फिर भी आप एक बार देख लीजेगा ठीक है सब भी बारे में मतलब एक infrastructure के लिए जो जरुत होता है उसके बारे में सब कुछ यहां पर दिया हुआ है उसके बारे में आप 30 live session होने वाला एक एक घंटे क मतलब 30 hours एक किसी भी चीज को सीखने लिए 30 hours बहुत ही ज्यादा होता है दोस्तों और live session का फाइदा यह है कभी आप course ले तो हमिल सा live session ही ले उसमें क्या होता है कि आप dot पूछ सकते है किसी भी तरह का आपको problem में question है तो आप पूछ सकते हैं लेकिन वो recorded session नहीं होता है इसमें भी recording session आपको बात में देखने के लिए जाए कि लेकिन आपको live होगा जिसमें आप आप कुछ भी पूछ सकते हैं लेकिन दो हजार से भी कम में इनका जो है including GST यह कोर्स दे रहे हैं तो आपके लिए 2000 तो दोस्तों ऐसे ही चला जाता है आपकी से भी चीज में ठीक है आप easily कर से आपको यह भी लिखाओ इफ एनी अदर इंस्टिटुट प्रोवाइट सेम क्वालिटी एट लेस प्राइस देन अस लाइफ प्लस रिकॉर्डड विल रिटर्न 2 एक्स दस डिफ्रेंस ठीक है टू टाइम्स वो आपको रिटर्न करेंगे अगर इसी तरह का कोई सेम क्वालि यह है दोस्तों 10 पीम टू 11 पीम तो इसलिए आप फ्रेसर हो चाहे कॉल एज़ेस्टेशन लिंक और इस नंबर वे आप कॉल भी कर सकते हैं ठीक है अब मैं आपको यह देखें यहां पर क्लाइंट वगेरा दिखा तो यह सब इनके क्लाइंट है मतलब इनके पार्टनर्स है जिन पर यह जॉब भी लगाते हैं जिन कंपनी के प्रोफेशनल को यह ट्रेनिंग देते हैं टॉप अदर यह कंपनी चार प्लस 25 अदर टॉप इंस्ट्यूट ठीक है लर्नर तकी यह एल एंटी के भी में भी यह ट्रेनिंग देते टाटा प्रोजेक्मेंट देते हैं यह कि आपको डिजाइन गा ब्रिज। का को अधूध आपको डेगा सहसें थीक है दोस्तों तब आपको विडियो अच्छा लग ओंगे तो चैनल को सब्स्क्राइब कर D巴 नेंट को यह ट्रोडीम